Hello friends, welcome back to the channel. मेरा नाम है रमेश और आप देख रहे हो आपका अपना channel the knowledge race. Friends, इस Video के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं Computer Fundamentals के क्वेश्चन जो रिसेंटली JKSSB के द्वारा डिफरेंट competitive exams में पूछे गए हैं। इसका जो सेट वन है और सेट सेकंड जो है वो आपको कल मिल जाएगा। इसके साथ ही हमने चैनल का लोगो जो है वो चेंज किया है, अभी इस लोगो के साथ आपको कंफ्यूज नहीं होना है। फ्रेंड्स, जितने भी क्वेश्चन हम इस Video के अंदर डिस्कस करने वाले हैं इनके ऊपर डिटेल Video हमने जो है कंसेप्चुअल Video बना के डाले हुए हैं। प्लेलिस्ट आपको नीचे डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगी, ऊपर आई बटन से भी मिल जाएगी और Video के एंड में जब Video खत्म होगी तो एंड स्क्रीन से भी आपको प्लेलिस्ट इसकी मिल जाएगी। तो Video स्टार्ट करने से पहले एक और आपके लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, हम बहुत ही जल्दी अपनी टेस्ट सीरीज जो है वो लॉन्च करने वाले हैं डिफरेंट सब्जेक्ट की। तो जिसके ऊपर काम चल रहा है वो कौन सी ऐप के ऊपर हम, अ, उसको लॉन्च करेंगे वो भी हम आपको जो है जल्दी ही बता देंगे। तो चलो Video स्टार्ट करते हैं। इससे पहले कि अगर आप चैनल के ऊपर नए हो तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें, आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। पीडीएफ हमारे Telegram Channel से एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिल जाएगी। तो चलिए Video स्टार्ट करते हैं। हमारा जो पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन ये है, emails that are partially composed can be saved in dash folder. तो जी आपने बहुत बार देखा होगा जब आप कोई भी ईमेल डिज़ाइन करते हो किसी को भेजने के लिए, तो जब आपने उसे पार्शियली डिज़ाइन किया होता है, कंप्लीटली उसको आप डिज़ाइन नहीं करते हो, कुछ समय के लिए आप उसको सेव करके रखते हो, फर्दर जब भी आपके पास टाइम होता है तो उसी को आप जो है एडिट करके फिर किसी को सेंड करते हो। तो ये जो है पार्शियली कहाँ पे वो सेव रहती है, वो ड्राफ्ट के अंदर सेव रहती है। सेंट में क्या होता है, जो भी आपकी सेंट मेल, अ, सेंड की हुई ईमेल होती है तो वो आपकी सेंट आइटम में चली जाती हैं, और इनबॉक्स के अंदर जो भी आपको मेल आती हैं तो वो इनबॉक्स के अंदर आती हैं, और डिलीटेड मेल जो भी आपकी होती हैं वो आपकी बिन के अंदर आती हैं। इसको हम तराश नाम से भी जानते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड जो है, which is the shortcut key to make a text bold. Friends, बहुत बार competitive exams में JKSSB के द्वारा जे क्वेश्चन पूछा गया, पता नहीं कितनी ही बार मैंने इसको डिफरेंट competitive exams में देखा है, तो बहुत बार ये क्वेश्चन जो है रिपीट हुआ है। बोल्ड के लिए शॉर्टकट की कौन सी होती है, तो सिंपल जो है अ, कोई भी टेक्स्ट बोल्ड करने के लिए जो शॉर्टकट की होती है वो कंट्रोल बी है, और कंट्रोल के जो है वो हाइपरलिंक के लिए होती है, कंट्रोल एल जो है वो अलाइनमेंट के लिए होती है, अलाइनमेंट में लेफ्ट अलाइन के लिए होती है, और आई जो है वो टेक्स्ट को अटाई, अटैलिक करने के लिए होती है। जैसे आपने ऐसे लिखा है, इसको थोड़ा सा ऐसे तिरछा करना हो तो उसके लिए हम अटैलिक का यूज़ करते हैं। तो इसका राइट आंसर जो है वो कंट्रोल बी है। मल्टीपल टाइम जो है रिपीटेड क्वेश्चन है JKSSB के द्वारा। क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है वो है हमारा dash is a note that describe the part of the worksheet and it's connected to a cell. देखिए फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन जो है वो एक्सेल से पूछा गया है। यहाँ पे ये कह रहे हैं कि जैसे एक्सेल आप में पत, आपको पता है कि एक्सेल जो है वहाँ पे number of rows and column होते हैं। जो जो नीचे लाइनें आती हैं इनको हम रोज बोलते हैं, और जो ऐसे लाइनें जाती हैं इनको हम, सॉरी, जो जो नीचे हैं ए बी सी की फॉर्म में होती हैं जी, और जे इन्हें कॉलन बोलते हैं, और यहाँ पे फिर वन टू थ्री करके जे हमारी रोज होती हैं, ठीक है।
तो इसको याद रखना है, ऊपर कॉलन रहते हैं आगे और नीचे जो आती हैं ये रोज़ रहती हैं। और intersection of rows and column, जैसे ये इंटरसेक्ट करती है तो यहाँ पे क्या बनते हैं हमारे जी छोटे छोटे बॉक्सेस जो बन रहे हैं, इनको हम क्या बोलते हैं, सेल बोलते हैं, ठीक है। और सेल, कोई भी सेल मान लो कि इस सेल के ऊपर आप कोई काम कर रहे हो, लेकिन कोई इस सेल को आप पर्टिकुलरली याद रखना चाहते हो कि यहाँ पे जो डेटा मैंने डाला है वो क्या है, तो उसके लिए एक छोटा सा यहाँ पे आप नोट लिख सकते हो। क्या करना होता है उसके लिए, यहाँ पे जाके माउस से आपने राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करोगे तो नीचे एक ड्रॉप डाउन लिस्ट खुल के आ जाएगी। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा कमेंट का। कमेंट जैसे ही आप यहाँ पे कमेंट के ऊपर क्लिक करोगे तो एक बॉक्स आपको जो है वो मिल जाएगा। यहाँ पे एक बॉक्स मिल जाएगा, उस बॉक्स में आप जो भी इंफॉर्मेशन लिख, लिखना चाहते हो तो वो आप यहाँ पे लिख सकते हो। जैसे माउस को आप हटाओगे तो ये बॉक्स भी हट जाएगा। इस बॉक्स के ऊपर जब भी आप माउस जो है इस सेल के ऊपर लाओगे तो जहाँ कॉर्नर पे एक छोटा सा वो ट्रायंगुलर शेप में आ जाता है, तो उसके ऊपर जैसे आप पॉइंट करोगे तो ये बॉक्स आपके सामने आ जाता है। तो इसका जो राइट आंसर है इस क्वेश्चन का वो है कमेंट, तो ये आपको याद रखना है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर जो है, इसका क्या क्वेश्चन पूछा गया है, which part of the CPU perform various computing functions on data. देखो इस, इन सारे टॉपिक्स के ऊपर फ्रेंड्स हमने डिटेल वीडियो बनाई है, एक्सेल के ऊपर, वर्ड के ऊपर, जहाँ सारा जो है जितना भी बेसिक कंप्यूटर आता है, तो इसमें 21 के 22 वीडियो आपको मिल जाएंगे प्लेलिस्ट से, आप उनको देख लीजिएगा, सारे कंसेप्ट आपके क्लियर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर फोर जो है, which part of the CPU perform various computing function जो है, तो कंप्यूटिंग फंक्शन के लिए जो प्लस माइनस सब्ट्रैक्शन मल्टीप्लिकेशन का काम होता है, तो ये कौन सा पार्ट करता है, तो वो करता है ए एल यू, जिसकी फुल फॉर्म है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। रोम जो है एक छोटी सी चिप रहती है फ्रेंड्स कंप्यूटर के अंदर, और ये एक रोम एक हार्डवेयर है और इसके अंदर एक सॉफ्टवेयर डाला होता है, उसको हम फर्मवेयर बोलते हैं। जनरली आपका मोबाइल है, कंप्यूटर है, वॉशिंग मशीन है, डिजिटल वॉच है, तो इन सब में पड़ी होती है। जनरली ये क्या करता है, आपके कंप्यूटर को ऑपरेटिंग सिस्टम को एक्टिवेट करता है, तो जब भी आप कंप्यूटर को बूट करते हो तो तब ये काम करता है, ठीक है। तो रोम जो है एक हार्डवेयर होता है, इसके अंदर एक सॉफ्टवेयर जो पड़ा रहता है तो वो फर्मवेयर है। उसके बाद रैम, रैम भी एक हार्डवेयर है और जनरली ये आपकी टेम्पररी मेमोरी होती है कंप्यूटर के अंदर, प्राइमरी मेमोरी इसे बोला जाता है। और कंट्रोल यूनिट जो है उसे सी you in short बोलते हैं। सी यू की फुल फॉर्म पूछे तो कंट्रोल यूनिट है, जिसका काम है पूरे कंप्यूटर को कंट्रोल करना, कौन सा डेटा कहाँ पे भेजना है, कौन सा सिग्नल कहाँ पे भेजना है, तो ये सारा इसका काम है। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स आया हुआ है, C R T is a television like monitor, what does C R T stand for. ये भी मल्टीपल टाइम्स जो है Jkssb के द्वारा पूछा गया क्वेश्चन है। तो सी आर टी की फुल फॉर्म जो है, इसकी फुल फॉर्म आपको बतानी है, इसकी फुल फॉर्म है कैथोड रे ट्यूब। तो ये इसका बी इसका राइट आंसर है, कैथोड रे ट्यूब, ठीक है जी, आपको याद रखना है। जनरली ये पुराने जो ओल्ड मॉनिटर होते थे, जैसे इस टाइप के वो लंबे वाले मॉनिटर, तो यहाँ पे जो बीच में ट्यूब रहती थी उसको हम कैथोड रे ट्यूब बोलते थे। और इसके साथ ही जो है कैथोड रे ट्यूब के साथ दूसरा हमारा एलसीडी आता है, लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले आता है और फिर एलईडी आता है, लाइट एमिटिंग डायोड। तो ये तीन प्रकार के मेनली जो है मॉनिटर हमारे रहते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो है cathode ray tube. Question number six जो है, dash option help you to type very small letter just below the line of text in Microsoft Word. देखो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के ऊपर भी डिटेल Video हमने बना रखी है, अगर आप देखना चाहो तो आपको प्लेलिस्ट से वो मिल जाएगी। यहाँ पे इन्होंने पूछा है कि option that help you type a very small letter just below the line of the text on the Microsoft Word. देखो जैसे आप मैथमेटिकल काम करते हो, मैथमेटिकल काम करने के लिए जैसे आप क्या लिख रहे हो, यहाँ पे x लिख रहे हो और x की स्क्वायर लिख रहे हो, जहाँ फिर x की बेस पावर टू लिख रहे हो। तो जनरली ये जो नीचे आता है ना, तो इसे हम बोलते हैं सबस्क्रिप्ट। यही उन्होंने पूछा है, very small letter just below the line of the text Microsoft Word के अंदर। तो ये जो इस टाइप के आता है इसे हम बोलते हैं सबस्क्रिप्ट। इसका ऑप्शन जो है वो सबस्क्रिप्ट है। अगर सुपरस्क्रिप्ट के लिए पूछा जाए तो इसकी जो स्क्वायर पावर आती है वो उसे हम क्या बोलते हैं, सुपरस्क्रिप्ट बोलते हैं। तो सुपरस्क्रिप्ट भी ऑप्शन में है, बट इसका इन्होंने पूछा कि जस्ट बिलो, तो वो आपकी जो है वो सबस्क्रिप्ट आती है। स्मॉल स्क्रिप्ट और टाइप स्क्रिप्ट कुछ नहीं होता। नेक्स्ट जो है क्वेश्चन नंबर सेवन जो है, function in Excel return the characters from the middle of a text string given a starting position and length. बहुत ही टिपिकल क्वेश्चन पूछा है, जिन्होंने एक्सेल बहुत ही अच्छे ढंग से चलाया हुआ है, जो अच्छे ढंग से जानते हैं एक्सेल के बारे में, तो वही इसको कहाँ कर सकते हैं। जनरली ये एक्सेल का एक फंक्शन होता है, इसका आंसर जो है वो मिड है। कैसे आता है, मिड वैल्यू के लिए ये आता है। देखो मैंने आपके लिए एक एग्जांपल भी रखी है, ये फॉर्मूला बार ऊपर आ रहा है, एफ एक्स जो है जिसको हम फार्मूला बार बोलते हैं। कभी एफ एक्स के बारे में पूछ लिया जाए तो फार्मूला बार होता है। इस फंक्शन को यूज़ करने के लिए हम इज इक्वल टू और मिड करते हैं, ठीक है। मिड वैल्यू से हमें कहाँ से टेक्स्ट को स्टार्ट करना है वो देखना है। एक देखो मान लो कि ये पूरा डेटा यहाँ पे मैंने लिख के रखा है और एक्स अभी मैंने आपको बताया कि ऊपर जो रहता है ये आपका कॉलम रहता है, नीचे आपका रोज रहता है। इस, इस सेल की जो पोजीशन है यहाँ पे, जे बी इसका कॉलन है और थ्री इसका जो है रो है, तो बी थ्री इस सेल की पोजीशन है जिस सेल के ऊपर अभी हम आ, काम कर रहे हैं। जैसे ये वाला सेल जो है ये वाला, तो इसकी पोजीशन बी थ्री है, इसीलिए इज इक्वल टू मिड जो है ये फॉर्मूला है, ब्रैकेट लगाने के बाद हम बी थ्री लिखेंगे तो ये वाला सेल हमारा जो है वो एक्टिवेट हो जाएगा। उसके बाद हमने क्या किया, कॉमा लगाया, कॉमा लगाने के बाद हमने सेवन लिखा। सेवन मतलब हमारा लेटर जो है वो सेवन से स्टार्ट होगा, इसमें स्पेस भी काउंट होगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो फोर्टी फाइव टू हो गया, उसके बाद सेवन एट एट मतलब तीन डिजिट और आगे, तो इसका मतलब तीन कितने हो गए टोटल, ये पाँच हो गए। आगे स्पेस, आगे स्पेस भी काउंट होती है, तो इसका मतलब प्लस वन सिक्स हो गए। यानी एस तक जाने के लिए हमें सिक्स लेटर को छोड़ना पड़ेगा, मतलब सिक्स डिजिट बोलो या लेटर बोलो स्पेस बोलो, उसको छोड़ना पड़ेगा। तो एस सेवन यहाँ पे लिखा है तो जी सेवन से स्टार्ट होगा। सेवन नंबर पे क्या आ रहा है, एस आ रहा है। तो आगे हमने कितने लेने हैं, आगे हमने जैसे सिक्स लेटर लेने हैं, जैसे सिक्स डिजिट लेने हैं, तो उसके बाद हमने आगे सिक्स लिख के ब्रैकेट क्लोज करके एंटर कर दिया। तो यहाँ पे आप देखोगे सेवन्थ नंबर पे स्टार्ट होगा और सेवन्थ के बाद सिक्स लेटर आएंगे। तो सलमान ऐसे लिखा हुआ है, इसमें सिक्स लेटर है, सेवन्थ नंबर पे एस था और एस के बाद कितने चाहिए हमें, सिक्स चाहिए। तो आगे ये पूरा एस के साथ एन तक काउंट करोगे तो सिक्स होते हैं। तो ये थोड़ा टिपिकल क्वेश्चन था एक्सेल का, यहाँ पे यही पूछा गया था इनके द्वारा। तो इसका आंसर जो है वो क्या है, मिड है। जे मैं क्वेश्चन को एक बार रिपीट करता हूँ। Dash function in Excel return the character from the middle of a that string given in the string positions and length. तो ये जो है उसकी लेंथ और पोजीशन बताने के लिए ये इस तरीके से फॉर्मूला यूज होता है। वेरी टिपिकल क्वेश्चन था, ये सिंपल क्वेश्चन की कैटेगरी में नहीं था। क्वेश्चन नंबर एट जो है, dash is a system monitor program used in window that give the detail on processing and application running. तो इसमें से जो आप विंडो यूज़ करते हो, जो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ करते हो, उसमें आप क्या-क्या यूज़ कर रहे हो, कौन-कौन से रनिंग आपके प्रोग्राम है, तो वो कौन सा इसमें से दिए गए ऑप्शन में से जो है वो आपको इसकी इन्फॉर्मेशन देता है। तो फ्रेंड्स इसका ऑप्शन जो है वो टास्क मैनेजर है। टास्क मैनेजर आपको ये बताता है कि जैसे ही आप कंप्यूटर की स्क्रीन के ऊपर राइट क्लिक करते हो, वहाँ पे नीचे आपको एक ऑप्शन मिलता है टास्क मैनेजर। टास्क मैनेजर के ऊपर जैसे ही आप क्लिक करते हो तो आपके जितने भी रनिंग प्रोग्राम हैं, जो भी आपने चलाए हैं, खोले हैं, तो वह वहाँ पे आपको उसकी इन्फॉर्मेशन जो है वो मिल जाएगी। तो इसका ऑप्शन जो था वो टास्क मैनेजर था। चलिए next question number nine, dash is a device that select between the several analog और digital input signals and forward the selected input to a single output line. Friend ये भी डेटा कम्युनिकेशन से पूछा गया क्वेश्चन है, बहुत ही टिपिकल और डीप क्वेश्चन जाके पूछा है। जनरली ये आपको जो है जो कंप्यूटर फंडामेंटल का बेसिक्स आता है वहाँ पे आपको नहीं दिखेगा। जनरली होता क्या है कि कंप्यूटर के अंदर एक आईसी चिप रहती है जिसके अंदर उसका क्या काम होता है, जितने भी आपके डिफरेंट सिग्नल आ रहे हैं, यहाँ पे ये सिग्नल आ रहे हैं और इसके ऊपर उसे सिंगल आउटपुट लाइन में ये भेजता है और इसमें से उसे कौन सा सिग्नल लेना है इसके ऊपर पूरा डिफरेंट से एक कॉन्सेप्ट है। और डेटा कम्युनिकेशन इलेक्ट्रॉनिक्स से ये क्वेश्चन पूछा गया है, हालांकि बहुत ही डीप जाके क्वेश्चन पूछा है उन्होंने जी। तो इसका आंसर जो था वो मल्टीप्लेक्सर था। अब इसका डीमल्टीप्लेक्सर भी होता है, उल्टा होता है, जैसे सिंगल लाइन में आ, कोई डेटा आ रहा है उसको मल्टीपल सिग्नल में आगे भेजना है तो वो उसे डीमल्टीप्लेक्सर काम करता है। अगर मल्टीपल सिग्नल्स आ रहे हैं तो उसको आगे सिंगल लाइन पे भेजना है तो इसका काम होता है मल्टीप्लेक्सर का। आगे जो दूसरा इसका ऑप्शन है, इसका राइट आंसर यही था, ऑप्शन नंबर ए जो इसका राइट आंसर था। लैन जो है लोकल एरिया नेटवर्क आप क्रिएट करते हो, जैसे अपने ही कोई एक बिल्डिंग के अंदर या कहीं क्रिएट करते हो अलग अलग कंप्यूटर को जोड़ के। अब दूसरा रोटर और मॉडुलेटर का काम होता है, मॉडुलेटर और डीमॉडुलेटर जो आपकी मॉडम है, ठीक है। मॉडम आपने देखा होगा जब भी आपकी टेलीफोन लाइन से आपके घर तक कनेक्शन आता है तो टेलीफोन लाइन से फिर आप एक मॉडम पे वो कनेक्शन देते हो और उस मॉडम से आगे आप अपने सिस्टम को देते हो। तो होता क्या है कि मॉडम की फुल फॉर्म भी यही है, मॉडुलेटर और डी मॉड्यूलेटर इसकी फुल फॉर्म होती है। ये भी बहुत बार JKSSB के द्वारा पूछा गया है कि मॉडम की फुल फॉर्म क्या है, मॉड्यूलेटर और डी मॉड्यूलेटर। मॉड्यूलेटर का क्या काम होता है, जब भी दो कंप्यूटर के बीच कम्युनिकेशन हो रहा होता है थ्रू टेलीफोन लाइंस के ऊपर, जैसे आपका कंप्यूटर ये है और जैसे आपका कंप्यूटर ये है, और यहाँ पे टेलीफोन लाइन के जरिए थ्रू मॉडम जो है कम्युनिकेशन हो रहा है, तो यहाँ पे क्या आता है, आप जैसे किसी को सिग्नल भेज रहे हो तो आपका मॉडम जो है डिजिटल सिग्नल से जब उसे एनालॉग में कन्वर्ट करता है उसे हम मॉड्यूलेटर बोलते हैं। और जैसे आपके पास कोई डेटा आ रहा है टेलीफोन लाइन के जरिए तो वो आपका जो है एनालॉग डेटा आता है, उस एनालॉग को कन्वर्ट करके डिजिटल में कन्वर्ट करता है तो उसका काम होता है डीमॉड्यूलेटर। ठीक है, तो ये मॉडम का काम होता है। उसके बाद राउटर जो होता है, राउटर का भी जनरली यही काम होता है। अब क्या होता है कि आपके घर में मॉडम है, मॉडम से एक वायर निकाल के आपने राउटर पे लगा दी है और राउटर जो है वो आपका वाईफाई पे काम करता है, वायरलेस सिग्नल होता है। जैसे आपने वाईफाई देखा होगा कहीं एक वाईफाई कनेक्शन के साथ राउटर के साथ वो मेन कनेक्शन होता है और वहाँ से वो आगे जो है सिग्नल डिस्ट्रीब्यूट करता है विदाउट वायर, तो आप वहाँ से अपना वाईफाई वगैरह चला सकते हो। तो ये राउटर का काम होता है। ठीक है, तो इसका ऑप्शन जो था वो ए था। क्वेश्चन नंबर टेन जो है, to to process large transactions that can run without end user interactions you can use dash processing. देखो ये एक ऑपरेटिंग सिस्टम था, बहुत ही 1960 के आसपास था, 1960 में सबसे पुराना ऑपरेटिंग सिस्टम। इसका क्या काम होता था कि उस टाइम जो है बहुत सारे लोगों के पास कंप्यूटर नहीं था, बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रीज़ के पास जो है इस टाइप के कंप्यूटर हुआ करते थे। अगर किसी को भी अपना काम करवाना होता, कोई आउटपुट चाहिए होता था, तो वो अपना डेटा जो है वो उस टाइम पंच कार्ड हुआ करते थे, पंच कार्ड या फिर मैग्नेटिक टेप जो हुआ करती थी, कोई भी अपना डेटा जो है पंच कार्ड या मैग्नेटिक टेप में डाल के एक कंप्यूटर ऑपरेटर के पास जाता था और उसको दे देता था कि मुझे ये आउटपुट इसकी चाहिए। अब कंप्यूटर ऑपरेटर जो है उसको अपने पास रख लेता था, वो काम कब होगा, हफ्ते बाद होगा, दस दिन बाद होगा, किसी को मतलब कोई पता नहीं होता था। जब भी वो काम हो जाता तो फिर वो जो जिसका काम था वो उस कंप्यूटर ऑपरेटर के पास जाता और उससे वो वापस काम अपना जो है ले लेता। यानी जनरली एंड यूज़र जो है, जैसे आज हम लोग एंड यूज़र हैं और हमारे पास कंप्यूटर जो है हम लोग खुद चलाते हैं, खुद काम करते हैं, उस टाइम एंड यूज़र जो था कंप्यूटर से डायरेक्टली जो है इंटरेक्शन नहीं करता था। तो इस ऐसे जो प्रोसेसिंग थी, इसे जो ऐसा जो ऑपरेटिंग सिस्टम था उसे हम बैच प्रोसेसिंग बोलते थे, जहाँ फिर बैच ऑपरेटिंग सिस्टम बोलते थे। उसमें जो ऑपरेटर था वो बैच बना बना के उसको जो है काम देता था। तो फ्रेंड्स ये आज का लास्ट क्वेश्चन था, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा आपके कितने क्वेश्चन ठीक हुए हैं। और इसके साथ ही अगर आपको Video अच्छी लगे तो लाइक शेयर जरूर करें, चैनल के ऊपर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। बहुत ही जल्द हम अपनी टेस्ट सीरीज़ भी लॉन्च करने वाले हैं, एक बार फिर फिर से आपको बता देता हूँ वो किस ऐप के ऊपर होगी, आपको जल्दी ही हम बता देंगे। अगर आपको हमारे हमारा कंटेंट अच्छा लगता है तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट Video के साथ।